मुझा नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजयाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों कानपुर में महिला को नौकर दिलाने का जहासा देकर बंदक बना कर दुशकर्म के मामले में रिपोर्ट नहीं दर्श होने से खाती से हतास पही पिरिता आरोप है कि जुही पुलिस खटना के एक माह से अतिक समय बीच जाने के बाद भी उसकी रिपोर्ट नहीं दर्श कर रही है आपको बता दे कि फिरिता को रेलवे में तैनात महिला कर्मी ने रेलवे में नौक्री लगवाने का जासा देखकर बेती 30 जून को बच्चों समेथ उसे अपने साथ ले गई और सभी को बंधक बना लिया साथ थे उसके जिवरात भी हड़क लिया इस दोरान महिला के बेटे वह उसके करीबी ने उनके साथ कई बार दुशकर में किया घटना की शिकायत करने पर जान से मारने की धंकी भी दी इतना ही नहीं आरोपित की बेटी उन्हें दिल्ली ले जा कर बेशने की तयारी में थी इस बीच आरोपित उनके दिव्यांग बेटे से स्टेशन पर भीक मंगाते थे और भीक में मिले पैसे भी छीन लेते थे जिसका विरोध करने पर आरोपित उनकी बेटी ससलिल हरकत करते थे और अन्धा करके भीक मंगवाने की धंकी देते थे पिडिता का कहना है कि बच्चों के कारण वहां आरोपितों की पतारना सहती रही परिवार को खुचते हुए पती आरोपित के खर पहुचा तो आरोपितों ने पती से भी मारपीट की शिकायक मिलने पर पुलिस ने पूरे परिवार को आरोपितों को चंगुल से चुडाया DCP साउथ रजिना त्यागी ने बताया कि मामले की चार्ज कर उचित कारूरी कारवाई की जाएगी बिरो रिपोर्च आईपियन करा देंगे कोई लड़का देगे लगका देंगे लगका देगने बाद हमने खाना कवाना अपने आदमी को छोड़ देना वापला कारशी ने किया एक जेराम जी है एक नन्नू है क्वान महिला थी जो आपको लेके गए वह गीता है और लोसनी है मेरे भूजरी ने बादे लिए अपनी है तो कि मेरे बच्चे ओगए थे तह उसको मजा पर जान कराएं हमने संभ पुली तान बारा देविपक में सिकात किये गोंने सुनी फिर वने बारा देवि पीो बारा देविट में जाते वासं क्या वे ज्यों चुनी है कि गीता और और गीता क्या करती है इसको नाम है नन्नु और जैराम जी जाल पक्राइचा उसके साथ अमसा दारु पिला कि हो आग थना है रहते है भेहलो और नहीं झाल झाल